Hello beautiful people, I hope every one of you is doing absolutely good. First of all I am very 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 sorry कि मैं बहुत टाइम बाद यूट्यूब में एक वीडियो बना रहा हूं और इतने समय से आपसे कोई कनेक्शन भी नहीं था। इसके पीछे दो तीन मेजर रीजन है, मैं एक एक करके आपको सारी बातें बताऊंगा कि मैं कहाँ था इतने दिन और मैं क्या कर रहा था और मैं यूट्यूब में वीडियोस क्यों नहीं बना रहा था। ये आपको इसी वीडियो में पता चलेगा, एक कारण। दूसरा कारण भी आपको बहुत जल्द पता चल जाएगा। सबसे पहले मैं उन ca foundation स्टूडेंट को सबसे पहले ऑल द बेस्ट बोलना चाहता हूं जिनका कल से एग्जाम शुरू होने वाला है। So all the very best to all the CA foundation student who are having exam from tomorrow onwards. ये हो गई पहली बात। दूसरी बात ये आती है सर, रिजल्ट डिले हो गया सर। जिनने दिसंबर में एग्जाम दिए थे ca foundation स्टूडेंट ने, अब उनका रिजल्ट आ रहा है फरवरी फर्स्ट वीक में। ये मेरे को कहीं से कोई इंटरनल न्यूज नहीं है बाबा, ना मेरे को कोई इंटरनल सोर्स है, ना मेरे को लेना देना ये जानने का कि कहाँ से रिजल्ट कब आएगा। ये एक ट्वीट हुआ था जो काउंसिल मेंबर ने किया था, वो पूरे फेसबुक और इंस्टाग्राम में वायरल हो रहा था कि फरवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट आएगा। मेरे को तो तब भी, भी बिलीव नहीं होता है कि भाई कभी भी आ जाएगा, ये तो बहुत बार ऐसे ट्वीट हुए ही, आपको पता ही है। सो चलो मैं मान के चलता हूं कि फरवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट आएगा। तो अब क्या करें, अब तो सर लेट होते जा रहा है सर। क्यों सर? पहले यूजुअल ट्रेंड क्या होता था सर, जनवरी पंद्रह तारीख तक, यानी कि उम्मीद थी कि दस पंद्रह तारीख तक आ जाएगा, हम चार पांच दिन और मजे करके क्लास फाइनलाइज करके अपनी चीजें शुरू कर देंगे। और इसके ऊपर मैंने एक वीडियो भी बनाया था कि आप तो आराम से पंद्रह बीस दिन का रेस्ट लो और उसके बाद देना। लेकिन अब क्या हो रहा है, जनवरी भी पूरा चले जाएगा, फरवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट आएगा, तो आप कब क्लास फाइनलाइज करोगे? थोड़ा सा मतलब जनवरी में अगर रिजल्ट आ जाता, आप क्लास शुरू करते, आपका इंजन गर्म होते होते आप फरवरी तक पहुंच जाते। अब फरवरी में आप क्लास स्टार्ट करते हो इन केस आपके रिजल्ट के बाद, तो फिर इंजन गर्म होने में भी दस पंद्रह दिन लगता है। इंजन गर्म होना यानी कि ट्रैक में आने को वापस से, उसमें भी समय लगता है। फिर कहीं ना कहीं थोड़ा समय वेस्ट टाइप की फील आएगी भी और होगा भी एक्चुअली। जो सिंगल ग्रुप दे रहा है भाई आप लोग तो निश्चिंत रहो, भाई और बहनों जो भी हो आप, जो सिंगल ग्रुप दे रहा है आप लोग तो बिल्कुल निश्चिंत रहो, आपके पास बहुत टाइम है। इसके लिए मैंने पहले एक वीडियो बना रखा है कि जो सिंगल ग्रुप दे रहा है भाई आप तो रिजल्ट के बाद ही शुरू करो। अगर आपके पास कोई प्रोडक्टिव काम करने के लिए नहीं और आपको पढ़ने का बहुत मन कर रहा है, डेफिनेटली आप पढ़ सकते हो। लेकिन आपको रिजल्ट में डाउट है कि शायद मैं पास होऊंगा कि नहीं होऊंगा, या एंजॉय करने का मन है, भाई डेफिनेटली आप रिजल्ट का वेट करो, क्योंकि आपको सिंगल ग्रुप देना आपके लिए बहुत टाइम रहेगा। जो बोथ ग्रुप वाले हैं और जिनको रैंक लाना है, इनको मैंने पहले भी बता दिया था कि आप पंद्रह बीस दिन का गैप लेने के बाद कौन से सब्जेक्ट्स को स्टार्ट कर सकते हो रिजल्ट के पहले। उसकी लिंक, उस पुराने वाली वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आई बटन में भी डाल दूंगा, वहां से भी देख सकते हो कि आप कौन से सब्जेक्ट स्टार्ट कर सकते हो। बराबर है। सो कंक्लूजन ये है, जो फर्स्ट ग्रुप देने वाला है, अभी पढ़ने की इच्छा नहीं है, रिजल्ट में डाउट है, आप बिंदास रहो, आप रिजल्ट के बाद ही अपनी पढ़ाई शुरू करो, कोई दिक्कत नहीं, आपको भरपूर समय मिलेगा सिंगल ग्रुप वाले।
जो बोथ ग्रुप वाले हैं, जो टाइम सेव करना चाहते हैं अपना, या रैंक वाले, भाई मैं अब आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अब पढ़ाई शुरू कर दो, कुछ सब्जेक्ट्स तो आप स्टार्ट कर ही दो, ठीक है। सर कौन से सब्जेक्ट स्टार्ट कर दे, ये मैंने पहले भी बताया था कौन से सब्जेक्ट स्टार्ट कर दे, पुराने वीडियो में आई बटन में और डिस्क्रिप्शन में वो वीडियो मिल जाएगी आपको कि आपको कौन से सब्जेक्ट स्टार्ट कर देने चाहिए। तीसरे आते हैं वो कि भाई मतलब कंफ्यूज हैं पूरे कि भाई मतलब पास होऊंगा कि मतलब बहुत एकदम किनारे में कि पास होऊंगा नहीं होऊंगा, मतलब बीच में फिफ्टी फिफ्टी में। कई लोग का ऐसा रहता है ना भाई मैं पास तो हो जाऊंगा, मैं तो रिजल्ट का वेट कर रहा हूं बस, ऐसा वाला। कई लोग का फिफ्टी फिफ्टी, या तो इधर या तो इधर, पास होंगे तो एज में, नहीं तो जाएंगे। इनके लिए मैं पहले भी बोला था जो एकदम ही डाउटफुल है भाई आप लोग फाउंडेशन की पढ़ाई स्टार्ट कर दो। अब पूछो क्यों भाई, मान लो अगर आप फेल हो जाते हो तो फरवरी फर्स्ट वीक में रिजल्ट आएगा, तो उसके बाद मार्च और अप्रैल दो महीने ही बचेंगे, मई में फिर से एग्जाम हो जाएंगे। तो भाई आप लोग इंतजार ना करें, अब आपको एकदम फिफ्टी फिफ्टी आप फाउंडेशन पढ़ना शुरू कर दे। अब इससे होगा ये कि मान लो अगर अनफॉर्चुनेटली आप फेल हो जाते हो, जो आपको लग ही रहा है, तो आप क्या करोगे कि भैया हाँ हम फेल हो गए थे, हम पहले से पढ़ाई कर रहे थे, आपको डर नहीं लगेगा, अरे बस दो महीने बचे, क्यों आप पहले से पढ़ाई स्टार्ट कर दिए हो आज से या कल से, बराबर। ये होने के बाद अगर मान लो आप फॉर्चुनेटली पास हो जाते हो, तो भैया मैं अगर अपने लॉ के सब्जेक्ट की बात करूं तो कंपनी लॉ पूरा एज it is आपको CA Inter में बेसिक वापस से पढ़ना है, तो कहीं ना कहीं काम आएगा, अकाउंट्स के बेसिक काम आएंगे, लॉ के बेसिक काम आएंगे। यार मेहनत कभी भी व्यर्थ नहीं जाएगी। अब इसके बाद आप लोग के बहुत सारे था कि सर आपके लॉ के लेक्चर्स कब आएंगे, लेटेस्ट लेक्चर कब आएंगे, तो लो भाई आपके लॉ के लेक्चर्स रेडी है, एकदम टकाटक रेडी है, तूफान तरीके से इसको बनाया है। और इसकी वजह से ही मैं आप लोग से बातचीत नहीं कर पा रहा था, यूट्यूब में वीडियोस नहीं बना पा रहा था, भाई जान डाली इन लेक्चर्स में। लेटेस्ट लेक्चर्स अवेलेबल है, लेटेस्ट रिकॉर्डिंग अवेलेबल है लॉ की। ये एप्लीकेबल है मई 21 के लिए भी, नवंबर 21 के लिए भी और मई 22 के लिए भी अवेलेबल ये एप्लीकेबल है। मतलब इतने लेटेस्ट है ये, अब भी हाल बनाए, मतलब आप समझ लो 10 दिन नहीं हुए इन लेक्चर्स को सम अप करते हुए, पूरी लेटेस्ट रिकॉर्डिंग है ए टू जेड। इसमें इतनी मेहनत की, अभी जब आप नीचे जाके अब आपको बताऊंगा ना कि इसके फीचर्स क्या क्या है, इसको मैंने क्या सोच के डिजाइन किया है। फाउंडेशन में आपने इतना प्यार दिया ना, इतना अप्रिशिएट किया कि सर आपके हैंड रिटन नोट से मजा आ जाता है, सर आपके पढ़ाने में मजा आ जाता है, सर ये नोट्स काम आते हैं, वो बुल्स आई काम आया, वो पास्ट एग्जाम क्वेश्चन काम आए, भाई वो सारी चीजें इंटर में भी इनकॉर्पोरेट करके रखी हुई है। ध्यान से इस पूरे वीडियो को सुनते रहना। लेटेस्ट रिकॉर्डिंग है, एप्लीकेबल है मई 21, नवंबर 21 और मई 22 के लिए भी।
अब इसमें ऐसा है The Companies Amendment Act 2020 भी मैंने अपने नोट्स में और अपने लेक्चर में डाल के रखा हुआ है। कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 अराउंड 65 सेक्शन में चेंजेस आए इसकी वजह से, लेकिन वो चेंजेस बहुत ही माइनर माइनर है। जहां जहां पे भी इंप्रिजनमेंट था उस इंप्रिजनमेंट को हटा दिया गया है और पेनाल्टी को कम कर दिया गया, फाइन और पेनाल्टी को कम कर दिया गया, यही इसका चेंज है और एज सच कोई चेंज नहीं है। अब ये जो है, ये जो कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 है, ये अभी तक नोटिफाई नहीं हुआ है। नोटिफाई यानी कि इसके प्रोविजंस बन चुके हैं, बट ये लागू होना कब से शुरू होगा ये अभी सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई नहीं किया है। क्यों? सेक्शन 1 पे ही लिखा है कि भैया डिफरेंट डिफरेंट सेक्शन को डिफरेंट डिफरेंट डेट में वो एप्लीकेबल करेंगे, ठीक है। तो इंस्टीट्यूट ने अभी एक क्लैरिफिकेशन दिया था कि भैया मई 21 वालों का जो एग्जाम है उनके ऊपर तो The Companies Amendment Act 2020 applicable ही नहीं है, तो इनको तो टेंशन ही नहीं है। मैंने अपने लेक्चर में, इस पूरे लेक्चर में मैंने ये भी पढ़ाया है क्यों नवंबर 21 के लिए एप्लीकेबल है कि नहीं, ये तो तब पता चलेगा जब ये नोटिफाई होगा। ये तो अभी नोटिफाई नहीं हुआ था और मई 21 वालों के लिए तो इंस्टीट्यूट ने क्लैरिफाई कर दिया कि भैया इनको तो एप्लीकेबल है ही नहीं। अब वो हो सकता है नवंबर 21 में जिनका एग्जाम है तो 6 महीने पहले अगर आए अपन तो मई तक जितने अमेंडमेंट आएंगे, यानी कि 6 महीने के पहले, आपके अटेम्प्ट के 6 महीने के पहले के अमेंडमेंट आपको एप्लीकेबल होते हैं। तो अगर उस बीच में वो नोटिफाई हो जाता है तो मैंने The Companies Amendment Act 2020 भी इस लेक्चर में पढ़ा के रखा हुआ है और ये बोला है कि मई 21 वाले आप तो इस अमेंडमेंट को भूल जाओ, जो नवंबर 21 वाले हैं मैंने उनको इस अमेंडमेंट के पहले क्या चीज थी और ये अमेंडमेंट आने के बाद क्या हुआ ये दोनों पढ़ाया है और ये बोला है कि जिस दिन ये नोटिफाई हो जाएगा मैं आपको एक वीडियो बना के बता दूंगा कि भैया ये नोटिफाई हो गया है। तो आपको क्या करना है, अमेंडमेंट आने के बाद वाली चीजें ध्यान रखनी, पुरानी भूल जानी है। और ध्यान रखने के लिए है ही क्या, जेल हटा दी गई है, फाइन कम कर दिया गया, उन पूरे कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट में मेजर यही है, 65 सेक्शन में यही बातें बोली गई है। तो मैंने इतना अपडेटेड इसको रखा हुआ है कि आप नवंबर 21 वाले स्टूडेंट हो, अगर इनकेस एप्लीकेबल होता है तो आप ऑलरेडी वो पढ़ रखे होगे, नहीं होगा तो आपको मैंने दोनों चीज ऑलरेडी पढ़ा के रखी रहेगी उस समय तक। ये तो बात हो गई लेक्चर कितना अपडेटेड है और कितना लेटेस्ट है, तो इतना लेटेस्ट है भाई मई 22 वाले भी इसको पढ़ सकते हैं। अब बात आती सर कहां गायब थे इतने दिन, अब वो नीचे बात आएगी कि मैं गायब कहां था इतने दिन से। की फीचर्स कैसे डिजाइन किया मैंने इस कोर्स को, बहुत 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 जान लगा दी इस कोर्स को मैंने डिजाइन करने में। पूरा का पूरा कोर्स मैंने ऐसा डिजाइन किया है कि भाई एग्जाम के एक दिन पहले इसको कैसे रिवाइज किया जाए। आप फाउंडेशन के एग्जाम में रोने गाने लग गए थे, अरे सर एक दिन में कैसे होगा, जबकि एक दिन की छुट्टी मिलती है। तो इंटर में आप क्या हल करते, ये मैंने पहले ही सोच लिया था। मैंने ये पूरा कोर्स CA Inter का corporate and other law, एक टीचर के आईज को लेके तो बनाया नहीं है, टीचर के नजरिए से बनाया नहीं, मैंने पूरी जगह स्टूडेंट का पॉइंट ऑफ व्यू अपना रखा, स्टूडेंट का नजरिया रखा और उसके बाद इसको बनाया। आप लोग की छवि में उतर गया था मैं कि मतलब बच्चा कहां कहां रो सकता है, वहां पे हर जगह मैंने आपको यहाँ पे पैम्पर किया। अभी मेरी बात ध्यान से सुनना, पूरे कोर्स को मैंने ऐसे डिजाइन किया कि आप एक दिन में रिवाइज कर सकते हो। वो कैसे भाई साहब, ऐसे हैंड रिटन नोट्स बनाया ना, एग्जॉस्टिव, मल्टी कलर्ड है, एकदम मल्टी कलर्ड। मैं उसको ऐसा बनाया हूं, मैं आपकी साइकोलॉजी लाइक ह्यूमन साइकोलॉजी भी मैंने कभी थोड़ी बहुत पढ़ी हुई है। तो अब क्या होता है, कभी आपका कोई जो सेक्शन होता है ना, उसकी एक सब, मतलब मतलब बोलूं कोई सेक्शन है ना, उसकी एक बात यहां लिखी और उससे जुड़ी हुई बातें नीचे लिखी रहेगी, यानी कि सब सेक्शन वन में कुछ बात लिखी है, सब सेक्शन एट में कुछ और बात लिखी हुई है, मतलब वो दोनों एक दूसरे से मिलते हैं, बट एक वन में एक एट में, बराबर है। और ऐसी कई चीज अलग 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 रिलेटेड जो है इधर उधर जो आपकी मॉड्यूल में फैली हुई रहती है, सबको चार्ट में एक जगह लाके देख दिया, इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, एक सेक्शन पूरा आपके एक चार्ट में आपको दिखेगा। ये सेम चीज मैंने सीएस एग्जीक्यूटिव और ca final वालों के लिए की हुई है, आप जाके वीडियो देखेंगे होता तो बहुत सराहना मिली उसको। ये सेम चीज मैंने ये आपके लिए की है कि आप पूरा का पूरा सिलेबस एक दिन में रिवाइज कर सकते हो मेरे exhaustive hand written multi coloured chart note से। और जब मैं बोल रहा हूं एग्जॉस्टिव, इसका मतलब आपको पता है क्या, कि जब मैंने आपके मॉड्यूल की चीजों को चार्ट में कवर किया ना, तो ये एग्जॉस्टिव है। एग्जॉस्टिव का मतलब इसमें मॉड्यूल का कुछ भी छूटा ही नहीं है। It's exhaustive hand written multi coloured chart notes. एक दिन में आप कर सकते हो। उसको मैंने डिजाइन ही ऐसा किया है कि जब मैं आपको पढ़ाता हूं ना, तो उन चार्ट को मैं दो तीन बार ऐसा रिवाइज करा देता हूं कि जब आप एग्जाम में वो चार्ट देख लिए ना, तो उसमें ऑलरेडी वो चार्ट सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है। मतलब मैं तो एक्सप्लेन कर रहा हूं अलग है, वो चार्ट ऐसी मेहनत करके बनाया कि वो चार्ट अपने आप आपको बताएगा, देख ये कंसेप्ट है, देख ये कंसेप्ट है। Literally I mean this point. इतनी मेहनत की इन चार्ट में, और इसलिए ही मतलब तुम बिलीव नहीं करोगे, एक एक सेक्शन जो बड़ा टेक्निकल है, मैं तीन तीन घंटे उसमें बिता दिया ऐसे करके कि यार इसको कैसे बेस्ट प्रेजेंट किया जाए यार, मतलब स्टूडेंट को तकलीफ नहीं आनी चाहिए एक दिन एग्जाम के पहले वो देखे और उसको देख के समझ में आना चाहिए, उसको मेरी जरूरत नहीं लगनी चाहिए एक बार लेक्चर देखने के बाद, जरूरत पड़े तो मैं तो होऊंगा ही। ठीक, ये हो गई पहली बात। दूसरा, ह्यूमन साइकोलॉजी से मैंने आपको खेलना सिखाया, उसमें ट्रिक बताइए कि भाई चार्ट को आप कैसे विजुअलाइज करके याद कर सकते हो। लाइक एक होता है मेमोरी टेक्निक होती है, आप याद करते रहते हो, याद करते रहते हो, लर्न करते हो। मैंने चार्ट को ही ऐसा डिजाइन किया, अलग अलग कॉन्ट्रास्टिंग कलर में इंपॉर्टेंट बातों को रेड कलर या पिंक कलर या ब्लैक कलर, ऐसे अलग अलग बातों के लिए अलग अलग पेन यूज किया है मैंने। उसको ऐसा ह्यूमन साइकोलॉजी से खेलते हुए बनाया कि ना बस आप विजुअलाइज कर सकते हो चार्ट को, आपको दिख जाएगा हाँ यार पांच एरो थे, पांच पॉइंट था, आपको याद आ जाएगा। ये मैंने बताया वहां पे, आप जब मेरे साथ रिवाइज करेंगे लेक्चर में तो आपको समझ में आ जाएगा। ठीक, आगे कंटेंट को मैंने क्रिस्प फॉर्मेट में बनाया है विदाउट कॉम्प्रोमाइजिंग द कॉन्टेक्स्ट। इसका मतलब ये है, मॉड्यूल में अगर इतनी सारी बातें लिखी है, मैंने उसको इतने में कवर किया, लेकिन इतने में इतनी सारी बातें कवर है। कहने का मतलब less content full concept. Content less कर दिया, यानी कि जो टेक्सचुअल कंटेक्स्ट होते हैं ना वो मैंने कम कर दिए, लेकिन जो चीजें मैंने चार्ट में बनाई है उससे आपकी वो पूरी चीजें कवर हो रही है, आया दाया बाया ऊपर नीचे सब कुछ भी नहीं छूटेगा। ये मेरा दावा है, ये मेरा दावा है, आप पढ़ोगे तो आपको तो समझ में आ ही जाएगा, कोई सोचने वाली बात ही नहीं। उसके बाद इस चार्ट बुक के अलावा जो मल्टी कलर चार्ट बुक जो मैं आपको दूंगा जिसमें आपका पूरा कवरेज है, इस चार्ट बुक के अलावा मैं आपको एक मैट और दूंगा, एक मटेरियल और दूंगा जिसमें आपकी इंटायर icai मॉड्यूल कवर है, पूरा कवर है। अमेंडमेंट्स ऐसे कवर है जो आपकी icai की मॉड्यूल में भी नहीं दिया। अब जैसे कि मैं बोलूं मई 2021 के लिए वेबसाइट पे मॉड्यूल अवेलेबल है, तो मई 2021 में कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 के अमेंडमेंट को नहीं डाला गया। क्यों? क्योंकि उनके अटेम्प्ट के लिए वो एप्लीकेबल ही नहीं है। बराबर है क्या? मैंने फिर भी वो डाल के रखा हुआ है क्योंकि नवंबर के लिए तो अभी तक मैट आई नहीं है। आप पढ़ना शुरू करोगे किससे करोगे? हमारा ही नोट से करोगे। और मान लो कल को कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 नवंबर 2021 के लिए एप्लीकेबल हो जाता तो वो ऑलरेडी मेरे मटेरियल में आपके पास रहेगा। तो नवंबर 2021 स्टूडेंट्स के लिए जो मॉड्यूल अभी तक आई नहीं जिसमें कंपनीज अमेंडमेंट एक्ट 2020 नहीं है, वो ऑलरेडी मेरे मटेरियल में रहेगा। फुल्ली अपडेटेड मटेरियल है। मैंने इंस्टीट्यूट की मटेरियल और एमसीए की जो ई बुक होती है ना, कि एमसीए की वेबसाइट में Companies Act 2013 रहता है, मैंने एक एक चीज क्रॉस चेक करते हुए बनाई है। और बहुत जगह इंस्टीट्यूट के मटेरियल में गलती है जो मैंने सुधार के ली है। तो मेरा स्ट्रिक्ट स्ट्रिक्ट ये जो मटेरियल बना है मैंने icai की मॉड्यूल और बेयर एक्ट को फॉलो करते हुए बनाया है। कहीं ह्यूमन एरर मेरे से अगर हो गया होगा गलती से स्पेलिंग का या कुछ इधर उधर तो वो है, लेकिन मैंने पूरी जान डाल दी कि पूरी की पूरी अपडेटेड है, पूरी अपडेटेड है। देयर आर लीस्ट पॉसिबिलिटी कि कुछ एरर उसमें निकल जाए। और वो जो चार्ट भी, मतलब चार्ट के अलावा जो मैंने प्रिंटेड नोट्स बनाए हैं वो भी ऐसा नहीं कि कॉपी पेस्ट मार दिया, बहुत सारी चीजें उसमें ट्रिमिंग की गई है, बहुत सारी चीजों को प्रेजेंटेबल बनाया गया है, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स उसको हाईलाइट किया गया है, ये सब दिया है। सैंपल कहाँ दिखेगा इसका वो भी बताऊंगा, ध्यान से सुनना। अब हर चैप्टर के बाद, हर चैप्टर के बाद आपके में टोटल 10 चैप्टर है Companies Act के अंदर और 4 चैप्टर है अदर लॉस के अंदर। हर चैप्टर के बाद मैंने पास्ट एग्जाम क्वेश्चन, आपके past revision test paper and mock test paper के क्वेश्चंस डाले विथ आंसर, और डालने के बाद ऐसा नहीं छोड़ दिया, डिस्कस किया भाई। हर चैप्टर के बाद डिस्कस किया है कि देखो ये पढ़ाया था, देखो उसके बेसिस में ये क्वेश्चन, इसको लिखना कैसे है। कोई भी नहीं कि ये पढ़ लेना, देखो पढ़ाया था, पढ़ा है, आंसर पढ़ा है, डिस्कस किया है और आंसर की एक एक बारीकी आपको बताई। देखो क्वेश्चन ने यहां घुमाया था और आपको ऐसे आंसर लिखना है। तो every after every chapter you will be getting past exam question, RTP, MTP with answer अवेलेबल रहेंगे और उसको मैंने डिस्कस भी किया है। ये आपको उसी मैट में मिलेगा जो मैं प्रिंटेड नोट्स बता रहा हूँ, हैंड रिटन नोट्स के अलावा जो मिलेगी आपको। तो ये दो बुक रहेगी, एक हैंड रिटन नोट्स और एक प्रिंटेड बुक जो रहेगी मटेरियल, जिसके अंदर ये पास्ट एग्जाम पेपर भी रहेंगे। हर लेक्चर में, हाँ, मैं रेगुलर लेक्चर की बात कर रहा हूँ, एटलीस्ट तीन टाइम रिवीजन कराता हूँ। मतलब मैं बोलता हूँ ना, सब सेक्शन वन हुआ, सब सेक्शन टू हुआ, थ्री हुआ, जब फोर में बढ़ रहे तो पहले तीन को मैं रिवाइज करा देता हूँ, फिर तीन वो सब सेक्शन तीन और पढ़े, छह हो गए तो मैं पूरा छह रिवाइज कराता हूँ। मजाक नहीं कर रहा हूँ, इस पॉइंट को मैं मीन कर रहा हूँ। कभी तो आपको लेक्चर देख के ऐसा लगेगा अरे सर प्लीज सर थोड़ा सा अभी रिवाइज मत करो सर, बहुत बार हो गया सर, आगे बढ़ो। इतना रिविजन, तीन बार रिविजन तो मैं क्लास में, रेगुलर क्लास में करा दूंगा। ये मैं क्यों करवा रहा हूं आपको पता है क्या? आप इसको समझते हो थ्योरी सब्जेक्ट, पहली बात ये थ्योरी है नहीं, इसको प्रैक्टिकली अप्रोच किया जाता है। मैंने प्रैक्टिकली भी पढ़ाया। अब इसके कुछ क्या बेयर लैंग्वेज आपको याद करने पड़ते हैं, क्योंकि आप क्या जनरलाइज वे में लिख देते हो। तो मैंने इतनी बार रिपीट किया ना कि आपके दिमाग में हैमर हो जाए, दिमाग में बस जाए, मतलब आप भूलने की कोशिश करो तो वो भुलाए ना। इतना ही नहीं हाँ, और ये मैं बातें मैं मीन कर रहा हूँ, कोई हवा में नहीं बोल रहा हूँ। मतलब मैंने सोचा है पहले कि भाई मैंने लेक्चर में क्या क्या डाला, फिर लिखा है कि हाँ ये भी किया ये भी किया, मतलब जो पॉसिबल चीजें मेरे को आपके लिए आ रही थी कि आपके लेक्चर के लिए आपके लिए क्या और बेनिफिट हो सकता है, मैंने सब डाल दिया इसके अंदर। जैसे ही मैं नेक्स्ट लेक्चर शुरू करवाया आपको, अगला लेक्चर जब शुरू कराया, मैंने क्विक रिकैप लिया लास्ट लेक्चर का, यानी कि जब रेगुलर लेक्चर हो रहे तो तीन बार तो वहां रिवीजन नहीं है। जब फ्रेश लेक्चर अगले दिन शुरू हो गया, अगला आप लेक्चर देखोगे तो पिछले लेक्चर का क्विक रिवीजन होगा। ये चौथी बार रिवीजन मैं करा दूंगा, यानी कि चार बार तो मैं रिवीजन कराऊंगा लेक्चर में, आपको एक बार और करना पड़ेगा अपने लिए, ठीक है। उसके बाद एक बार आपका सिलेबस डन हो जाएगा। मैंने पिछले वीडियो में भी बोला था मैं आपके कम से कम पांच मॉक टेस्ट लेने वाला हूं, कम से कम पांच मॉक टेस्ट, यानी कि एग्जाम में कैसे आप लॉ का पेपर आप दोगे सेम टू सेम उसी पैटर्न में मैं आपको पेपर ड्रॉ करके दूंगा, पेपर मैं सेट करके दूंगा और आपको देना है पांच मॉक टेस्ट पेपर। ये मैं आपको बताऊंगा जिस दिन से आप मेरे से कोर्स ये वाला परचेस करेंगे उसके बाद आपको कब तक सिलेबस कंप्लीट कर लेना और कब कब आपका टेस्ट रहेगा, ये वन ऑन वन आप और मैं कनेक्टेड रहेंगे, हमारा पूरा ग्रुप रहेगा। जितने भी लोग हमारे इस प्रीमियम लेक्चर को ऑप्ट करेंगे हमारा पूरा ग्रुप रहेगा, हम वहां पे डिस्कस करने वाले हैं सारी चीजें। Marathons, revisions, random live meeting, ये कभी भी जो रहेगी मैं आपसे करते रहूंगा, क्योंकि हमारा ग्रुप बने रहेगा। कभी भी आपको किसी बातें से हमारे से बात करनी है, कुछ आपका मोटिवेशन डाउन हो रहा है, आपको कुछ गाइडेंस चाहिए, डेफिनेटली हम, हम ग्रुप में कभी भी डिस्कस करके रैंडम लाइव मीटिंग कर लेंगे। क्यों? क्योंकि लेक्चर लाइव नहीं है, रिकॉर्डेड है, लेकिन लेटेस्ट है, ठीक है। मैराथन्स और रिवीजन आपके एग्जाम के पहले जो होता है वो तो होके ही रहेगा, चाहे वो मई वालों का हो, चाहे वो नवंबर का हो, चाहे अगला मई 2022 का हो, ये तो आपको मिलेंगे। डाउट सॉल्विंग के लिए आपके पास मेरा पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर रहेगा, बिल्कुल निश्चिंत रहिए, इसमें व्हाट्सएप पे कॉल पे अपन डाउट सॉल्व बिल्कुल कर सकते हैं।
Deep and practical understanding of each and every concept. अब यहां पे इसको मैं अलग से क्यों लिखा आपको पता है, कुछ कंसेप्ट इतने टेक्निकल थे, इतने टेक्निकल, टेक्निकल थे, मैंने एग्जाम्पल्स तक चार्ट में ड्रॉ करके आपको समझा। इसका कारण है, सुनना मेरी बात, ये मैंने फाउंडेशन में भी नोटिस किया था, मैंने फाइनल में भी एक नोटिस किया और मैंने इंटर में भी नोटिस किया कि जो चीज टेक्निकल होती है आपको भले समझ में आ जाती है, लेकिन आपको दोबारा दो बार उसको और पढ़ना होता है अपने जहन में उतारने के लिए। वो दोबारा दो बार और ना पढ़ना पड़े एग्जाम टाइम में भी और रेगुलर टाइम में भी, उसके लिए मैंने उस एग्जाम्पल को भी चार्ट में उतार दिया कि भाई इतना सेल्फ एक्सप्लेनेटरी एग्जाम्पल का चार्ट बनाया कि आप देखो अरे अच्छा ये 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 खत्म, इतना इतना तोड़ा ताड़ी करके रखा है चार्ट में, आप देखोगे तो आपको मजा आएगा। बहुत जान डाली यार, बहुत जान डाली, ट्रस्ट मी। तो even examples are drawn in chart format so that you can understand it better. तो ये आपको हेल्प कब करेगा, कंसेप्ट एक तो क्विकली आ जाएंगे और रिवीजन जो रहेगा वन डे बिफोर एग्जाम, वहां पे आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा। मैं बोल रहा हूं ना, मैं पूरा का पूरा एक एक सेक्शन में कई बार तीन तीन घंटे एनालाइज किया हूं कि इसको कैसा बेस्ट प्रेजेंट करूं। एग्जाम में एक दिन पहले ये मेरे बच्चे को तकलीफ नहीं करना चाहिए, इसका एक एक इंपॉर्टेंट पॉइंट उसके खून में उतर जाना चाहिए एग्जाम में एक दिन पहले, बस वो चार्ट को देख के, बस वो चार्ट को देख के, बस, ठीक है। और इसके अलावा जो मैंने आपको जो मटेरियल दिया है और जिसमें इंस्टीट्यूट की चीजें कवर है, मैंने एमसीए की पूरे लेटेस्ट प्रोविजन को उसमें इनकॉर्पोरेट किया, यानी कि एमसीए की वेबसाइट का रेफरेंस लेके, Companies Act 2013 bare act का रेफरेंस लेके, वो इसलिए दिया है कि आपको एक संतुष्टि रहे कि हाँ बेयर लैंग्वेज भी आपको पूरी समझ में आ रही है। क्योंकि चार्ट से जब मैं पढ़ाऊंगा उसके बाद, चार्ट से पढ़ाने के बाद मैं उस मटेरियल में आपको लेके जाता हूं जिसमें icai का पूरा कवरेज है, मैं एक एक लाइन आपको मार्क कराता हूं। देखो वो सेम चीज जो हमने चार्ट में पढ़ी है वो ऐसे बेयर लैंग्वेज में पैराग्राफ में ऐसी आपको यहाँ पे दिखेगी और वो भी सजी हुई है। वो मटेरियल में भी मैंने इंपॉर्टेंट वर्ड्स, फॉर्मेट, सब चार्ट वर्ड, बेस्ट प्रेजेंटेशन उसमें रखा है। उसको इसलिए रखा है, कवरेज तो पूरा चार्ट में ही है, उसको इसलिए रखा है कि एक जो एक जनरल रीडिंग होती है ना कि हाँ भाई मेरे मॉड्यूल का सब कवर हो रहा है, एक फ्लो में मेरे को रीडिंग आ रही है, मेरे को एक एक वर्ड समझ में आ रहा है, मैं इंटरप्रिटेट कर पा रहा हूँ। क्यों? मैंने यहां से पढ़ लिया तो जो बेयर लैंग्वेज है मेरे को समझ में आ रही कि नहीं, वो संतुष्टि के लिए मैंने यहां से पढ़ाने के बाद पूरा मार्क करा है रीडिंग के साथ कि आपको पूरा लगे कि हाँ भाई मॉड्यूल भी कवर हो रहा है, लेटेस्ट अमेंडमेंट भी कवर हो गया है, चार्ट भी अवेलेबल है, सब कवर हो जाएगा। ठीक है, टेक्निकल कंसेप्ट को मैंने थोड़ा सा स्लोली और स्टडी समझाया है। कई माइट भी आपको ऐसा लगे अरे सर ये तो बहुत स्लो जा रहा है, लेकिन वो स्लो जाने का कारण रहेगा क्योंकि वो बहुत बहुत बारीक कंसेप्ट है, यानी कि एक भी चीज इधर से उधर हुई तो आपका पूरा क्वेश्चन खत्म हो सकता है। इसलिए मैंने टेक्निकल कंसेप्ट को इतना स्लोली और इतना स्टेडी पढ़ाया है कि वो आपको आराम से आपके खून में उतर जाए और आपको कभी तकलीफ ना आए, और उसको चार बार रिवाइज अलग करवाए। ठीक है सर, अब मुद्दे की बात आती है सर डेमो लिंक। एक सज्जन ने मेरे को कमेंट किया था यूट्यूब के अंदर कि सर आप अपने लेक्चर्स का मतलब मेरा MARATHON लेक्चर डला हुआ है, MARATHON लेक्चर की भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। मैंने अभी दिसंबर वालों के लिए MARATHON लिया था, CA Inter वालों का अराउंड सत्रह अठारह हजार उसमें व्यूज है शायद अभी, वो डाला था। तो अभी भी वो MARATHON लेक्चर की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एक सज्जन ने मेरे को बोला कि अरे सर वो MARATHON लेक्चर की लिंक है, आप ऐसे कोई डेमो अपने जो रेगुलर लेक्चर के डेमो डाल दो, तो डेमो लेक्चर जो है रेगुलर, जो लेटेस्ट लेक्चर जिनकी अभी मैं बात कर रहा हूं, ये आपको Arjun Chhabra Tutorial के ऐप में मिलेंगे। लेक्चर का भी डेमो मिलेगा, साथ साथ में हैंड रिटन नोट्स के सैंपल, प्रिंटेड नोट्स के भी सैंपल मिलेंगे। कहां मिलेंगे ये भी बता देता हूं, लेकिन उससे पहले ये ऐप आईओएस में भी अवेलेबल है, Arjun Chhabra Tutorial ऐप। ये आपको आईओएस के लिए ये स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। आईओएस के ऐप में यानी कि एप्पल के मोबाइल में आपको पहले माई इंस्टीट्यूट ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा। उस my institute app में आपको ये वाला ऑर्गेनाइजेशन कोड डालना पड़ेगा Y E W K P। वहां पे आपको Arjun Chhabra Tutorial के सारे कंटेंट मिल जाएंगे। वैलिडिटी सिक्स मंथ की रहेगी इसकी। अभी मेरी बात सुनना कि Arjun Chhabra Tutorial में आपको कहां पे सारे लेक्चर और कैसे देखने को मिलेंगे। जस्ट अ मोमेंट, ठीक है। ये Arjun Chhabra Tutorial का होम पेज है ऐप का। जैसे ही आप स्टोर पे जाएंगे, स्टोर में जाने के बाद देखो आपको दिख रहा है CA exam foundation inter final. अब इसमें जैसे ही आप जाएंगे आपको यहां पे देखो दिख रहा है कॉर्पोरेट एंड अदर लॉस। जैसे ही आप इसमें क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद आप नीचे आए, click here to see all content करें। जैसे ही आप करेंगे तो देखो यहाँ पे नोट्स है, नोट्स में देखो आपको दिख रहा है सिक्स फ्री कंटेंट इनसाइड। जैसे ही आप इसको क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री फ्री कंटेंट। अब यहाँ पे फ्री कंटेंट जो जैसे सेवेंथ वाला चैप्टर है, इसको आप जैसे ही क्लिक करोगे, ठीक है, मतलब सेवेंथ वाला वो था, तो देखो ये सारे हैंड रिटन नोट्स आपको दिखने लग जाएंगे। अभी यहाँ पे इसलिए नहीं दिख रहे क्योंकि ये सिक्योर ऐप का फीचर है, क्योंकि मैं इसको एक्सेस दे रहा हूँ डेस्कटॉप में, तो यहाँ पे ब्लैंक आ जा रहा है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देखो जितने भी यहाँ पे आपको खुले हुए दिख रहे हैं ये सारे सैंपल है। ये देखो जैसे मैं ऑडिट का खोलूंगा अभी दिख नहीं रहा यहाँ पे क्योंकि ये सिक्योरिटी पर्पस है, लेकिन आपके मोबाइल पे दिखेगा। ये आपको सैंपल दिख जाएंगे अनलॉक, ये आप डाउनलोड नहीं कर सकते डेफिनेटली, ये सिक्योर रहेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे ये दिख जाएंगे। उसके अलावा आपको देखो प्रिंटेड फॉर्म, प्रिंटेड यानी कि जो मैं मटेरियल आपको दूंगा ये भी आपको दिख जाएंगे सैंपल यहाँ पे, आपके मोबाइल में जरूर दिखेंगे लेकिन यहाँ पे नहीं दिख रहे। अभी सुनना मेरी बात, इसमें बहुत सारे लेक्चर भी मैंने अनलॉक करके रखे हैं। अगर आप देखोगे तो देखो chapter number serial number eleven unlock है, ट्वेल्व अनलॉक है, थर्टीन अनलॉक है, तो इलेवन ट्वेल्व थर्टीन देखो ये अनलॉक है, ठीक है। नीचे अगर आप और जाओगे तो देखो चैप्टर सीरियल नंबर ट्वेंटी नाइन ये ऑडिट वाला लेक्चर है, ये भी अनलॉक है। तो जितने भी अनलॉक वाले लेक्चर है, जहां पे भी आपको लॉक दिखा हुआ लग रहा है वो तो आप प्ले नहीं कर सकते। अब डेमो के लिए ये जो अनलॉक वाले हैं, जो ओपन है, आप उनको वहां से Arjun Chhabra Tutorial से उसका डेमो भी ले सकते हो। ऐसे चार पांच लेक्चर है जो रेगुलर वाले जो मैंने ओपन रखे हुए हैं। पूरा लेक्चर देखो, आपको खुद को समझ में आ जाएगा कि क्या कंटेंट है, क्या क्वालिटी है इसकी। मेरे को क्वालिटी के लिए ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं, आपने फाउंडेशन में देखा है उसी सेम लेवल पे और शायद उससे ज्यादा मेहनत इस बार मैंने इस लेक्चर पे की है।
क्वालिटी की तो बात ही नहीं करनी, क्यों मैं बोल रहा हूं आपको तो पता ही है, ठीक है। तो वैलिडिटी आपको सिक्स मंथ की रहेगी। लास्ट अपनी बात आती है सर क्या सोर्स है, तो मैंने आपको बता दिया icai की मॉड्यूल, उसको अपडेट भी कर दिया जहां मिस्टेक था, और एमसीए का जो बेयर एक्ट है वहां से मैंने इसको पूरा अपडेट किया। क्या क्या ऑप्शन अवेलेबल है सर, तो बेटा ऑप्शन अवेलेबल में ऐसा है, पहले भी बताया था, अभी एक बार और बता रहा हूं क्योंकि थोड़ा सा चेंजेस आया प्राइस में और उसके रिगार्डिंग भी मेरे को डिटेल्स आपको देनी है। मोबाइल में अगर आपको लेक्चर देखना है तो मेरे Arjun Chhabra Tutorial ऐप में भी आप देख सकते हो, वो ऐप आईओएस में भी अवेलेबल है। तो मोबाइल में आप लेक्चर देखना चाहते हो और आपको नोट सिर्फ सॉफ्ट कॉपी में चाहिए तो छह हजार रुपए के लेक्चर है। अब आपका एक प्रश्न आएगा सर अभी तो आपने ऐप में दिखाया था, तो ऐप में तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का प्राइस था, ये देखो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का प्राइस है, तो ये उनके लिए सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का प्राइस जिसको हार्ड कॉपी भी चाहिए। तो हार्ड कॉपी जिनको चाहिए तो वो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का पेमेंट करेंगे, लेकिन जिसको हार्ड कॉपी नहीं चाहिए, आप नीचे आओ यहाँ पे, जैसे ही आप नीचे आओगे तो देखो यहाँ पे है कूपन्स अवेलेबल, आप व्यू ऑल करो, व्यू ऑल करके देखो फ्लैट सिक्स हंड्रेड ऑफ दिख रहा है, आप अप्लाई कर दो। जैसे ही आप अप्लाई करोगे छह सौ रुपए माइनस हो जाएंगे, देखो माइनस हो गया है, इंटरनेट हैंडलिंग चार्जेस की वजह से वन फिफ्टी सेवन ज्यादा दिखा रहा है। तो जिनको भी सिर्फ सॉफ्ट कॉपी चाहिए आप कूपन अप्लाई करके बाय करें तो आपको सॉफ्ट कॉपी मिल जाएगी। जिनको हार्ड कॉपी चाहिए भैया आप तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड वाला पेमेंट करिए तो आपको एप्लीकेशन में लेक्चर मिल जाएंगे इमीडिएटली जैसे ही आपका पेमेंट होगा, और आपको हार्ड कॉपी डिस्पैच होगी हमारे तरफ से, बराबर है क्या? ठीक है सर, ये समझ में आ गया सर कि मोबाइल वालों के लिए तो जिनको सॉफ्ट कॉपी चाहिए वो कूपन अप्लाई कर लेंगे तो छह हजार का पेमेंट हो जाएगा। जिनको हार्ड कॉपी चाहिए कूपन अप्लाई मत करना, आप सिक्सटी सिक्स हंड्रेड का पेमेंट करिए, लेक्चर इमीडिएटली आपको दिख जाएंगे और मैं आपको सॉफ्ट हार्ड कॉपी दो दो हार्ड कॉपी यानी कि कौन से चार्ट नोट्स और जो मटेरियल है ये दोनों की हार्ड कॉपी आपके घर पे पहुंच जाएगी। कलर्ड मटेरियल मिलेगा, ब्लैक एंड व्हाइट नहीं है, कलर्ड ही रहेगा ये सारी चीजें। ठीक है सर, ये भी समझ में आ गया। इसके बाद तो ये प्राइस हो गया इनके लिए जिनको लैपटॉप और डेस्कटॉप में देखना है। अब मैं बता दूं, अब जिनको लैपटॉप और डेस्कटॉप में देखना है तो यहां पे एप्पल का लैपटॉप यानी कि मैकबुक और ये सब नहीं चलेगा, आपका विंडोज ही होना चाहिए। तो लैपटॉप और डेस्कटॉप वाला अगर सीन है, बराबर है क्या, तो अगर आपको पेन ड्राइव और हार्ड कॉपी चाहिए यानी कि आपको लेक्चर चाहिए पेन ड्राइव में और हार्ड कॉपी तो सात हजार रुपए, ठीक। गूगल ड्राइव यानी कि आपको पेन ड्राइव नहीं चाहिए, गूगल ड्राइव यानी कि लिंक आपको दे देंगे, आप डाउनलोड कर लोगे और आपको बस हार्ड कॉपी चाहिए तो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड, सेम जैसे इधर था। आपको सर गूगल ड्राइव की लिंक चाहिए क्योंकि आपको लैपटॉप में देखना है और सॉफ्ट कॉपी चाहिए, आप खुद ही प्रिंट करा लोगे तो छह हजार रुपए। सर यहाँ पे गूगल ड्राइव की जरूरत नहीं, नहीं बेटा यहाँ तो मेरे एप्लीकेशन में ही चल जाएगा, तो गूगल ड्राइव की लिंक शेयर करने की कोई दिक्कत नहीं। मैंने इस हद तक आपके लिए जाके सोचा है कि जो बच्चा गूगल ड्राइव में बेचारा लेक्चर लेगा उसका नेट तो ज्यादा नहीं लग जाएगा। मैंने सत्रह से अठारह जीबी में पूरे लेक्चर बना दिया कॉम्प्रेस करके। अब ऐसा नहीं कि कॉम्प्रेस है तो लेक्चर की क्वालिटी खराब है, ऐप में जाके देख लो आप लेक्चर की क्वालिटी कैसी है। लेक्चर की क्वालिटी मेंटेन करते हुए मैंने उसको साइज कम करके रखा है, सत्रह से अठारह जीबी का आपको बस डाउनलोड रहेगा। पूरा ध्यान रखा है, आपकी कन्वीनियंस का पूरा ध्यान रखा है।
कंटेक्स्ट कम किए हैं चार्ट में लेकिन कॉन्सेप्ट पूरा है। साइज कम किया है लेक्चर का लेकिन क्वालिटी पूरी है। साइज यानी कि एमबी और जीबी जो आप बात करते हो वो वाला साइज, ठीक है। अब एक लास्ट मुद्दा आता है, सर जी फैकल्टी सजेशन का क्या? So for this I will get back to you for this, बरोबर है क्या? इसके लिए मैं काफी अच्छे फैकल्टी आपके लिए लाने वाला हूं। और एक कारण ये भी है कि मैं क्यों इतने दिन से वीडियो नहीं बना रहा था, वो वीडियो आपको बहुत जल्द मिलेगा उसके रिगार्डिंग कि मैं कहां था। एक कारण तो आपको पता चल गया होगा कि मैं इतने दिन से कहां था। भाई ये है कारण कि मैं इतने दिन से, ये फीचर जो आज मेरे को बोलने में इतना मजा आ रहा है ना, मजाक नहीं कर रहा हूं, रात को तीन तीन चार चार बजे तक ये कंटेंट प्रिपेयर करते रहा हूं मैं आपसे कि भाई इनके एग्जाम में इनको सुकून मिलना चाहिए। सो ये एक कारण है जो मैं इतने दिन से आपको वीडियो में मिल नहीं रहा था। और एक बात भैया, जो जनवरी वाले बच्चे हैं, ओ भाई साहब जनवरी वाले जितने बच्चे हैं उनके लिए वही इंपॉर्टेंट एप्लीकेबल है जो दिसंबर 2020 के लिए था। वो मेरा प्राण पी गए कि सर अलग से बना दो। बेटा और कुछ भी अलग से नहीं है, बस यही जो दिसंबर 2020 के लिए इंपॉर्टेंट एप्लीकेबल थे वही जनवरी के लिए एप्लीकेबल है। बस इतना ध्यान रखना कि दिसंबर में जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो वापस से रिपीट नहीं करेंगे। So that's all from my side. यही था, मैं बस यही सारी चीजें बना रहा था, इसलिए आपसे मैं मिल नहीं पा रहा था। और कुछ डाउट है तो भाई नंबर दिया हुआ है six two six two six two one four three eight. Demo देखना है, सैंपल देखना है, every single thing is available on the app. That's all from my side. This side CS Arjun Chhabra signing off until we meet again. Bye bye.